तो नमस्कार दोस्तों, क्या आपने एंबुलेंस का नाम तो सुना ही होगा। तो दोस्तों एंबुलेंस सेवा में यानी एंबुलेंस में जो है 108 और 102 यानी 108 और 102 पर कॉल कब करना चाहिए और 108 यानी 108 क्या है और 102 क्या है, इसके बारे में हम जानेंगे कि 108 कब डायल करना चाहिए आपको और 102 कब डायल करना चाहिए, किन किस कंडीशन में करना चाहिए। और अगर आप भारत के निवासी हैं, भारत के नागरिक हैं, तो आप इस वीडियो को ज़रूर देखिएगा आखिरी तक, क्योंकि दोस्तों आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाली है, यानी आपके लाइफ से जुड़ी है, क्या पता आपको इसकी कभी हेल्प पड़ जाए। तो दोस्तों आइए जानते हैं कि 108 क्या है और 102 क्या है। तो इस वीडियो को आप आखिरी तक देखते रहिए, हम आपको इसमें लाइन वाइज सारी जानकारी देते हैं। तो दोस्तों हम बात करें अगर कि 108 क्या है, तो दोस्तों देखिए नंबर 108 का इस्तेमाल चिकित्सा, पुलिस और आग से संबंधित आपातकालीन स्थितियों में किया जाता है। ये एक निःशुल्क सेवा है जो कि चौबीस बत्तीस सात यानी चौबीस घंटे हफ्ते में आपके 24 घंटे जनहित के लिए उपलब्ध है। 108 को किसी भी फ़ोन से डायल किया जा सकता है। ये नंबर समाज के सभी वर्ग के लिए है। ओके, तो ये आपको अभी पता चला होगा। आइए बात करते हैं कि कब आपको डायल करना चाहिए 108। तो दोस्तों देखिए, किसी भी तरह की दुर्घटना होने पर और तेज़ पेट दर्द होने पर, यानी आपका जो इमरजेंसी हो, पेट में ज़्यादा दर्द हो रहा हो और सांस में दिक्कत होने पर, दिल का दौरा पड़ने पर, जानवरों को जानवरों के कटने पर, अचानक बेहोश होने पर, किसी तरह के कोई अपराध होने पर, अब आग लगने पर फायर ब्रिगेड को एंबुलेंस की आवश्यकता हो, हर तरह की इमरजेंसी स्थिति में, यानी आपको ये पता चल गया 108 आपको कब डायल करना चाहिए, यानी जब आपको इमरजेंसी हो बिल्कुल, ओके, तब आपको 108 जो है डायल करना है। 108 का नंबर का मतलब ये है। और दोस्तों कब डायल करें 102, देखिए दोस्तों आपको बता दें कि एंबुलेंस सेवा 102 गर्भवती महिला को घर से अस्पताल तक लाने और फिर उसे वापस घर तक छोड़ने के लिए मिलती है। इसके अलावा अच्छे इलाज के लिए गर्भवती महिला को और जो है शिशु को एक हॉस्पिटल से दूसरे हॉस्पिटल तक छोड़ा जाता है। इस सेवा में एक साल तक के बच्चों को बच्चे को किसी भी तरह की बीमारी होने पर घर से हॉस्पिटल लाने और वापस घर छोड़ा जाता है। ओके, यानी आपको पता चल गया 102 किस लिए है और 108 किस लिए है। 102 जो है ज़्यादातर जो है गर्भवती जो महिला होती हैं उनके लिए जो है ये जो है ये नंबर आपको डायल करना चाहिए। और बेवजह ना करें 108 और 102 पर फ़ोन, क्योंकि दोस्तों देखिए आइए जानते हैं 108 और 102 के आसियाना सहित कॉल सेंटर में रोज़ाना हज़ारों लोगों की ज़रूरत कॉल्स आती हैं, ज़रूरी कॉल्स आती हैं। वहीं बेवजह के फ़ोन आने की वजह से आपातकालीन सेवाओं में जो है रुकावट पैदा होती है। इसके अलावा ज़रूरतमंदों को समय पर सेवा नहीं मिल पाती है। ओके, तो आपको दोस्तों मतलब ये जो है नंबर डायल करके आपको ट्राई नहीं लेना है। ओके, क्योंकि दोस्तों क्या पता किसी को इमरजेंसी हो, कॉल कर रहा हो और आप लाइन पे हो, तो दोस्तों ऐसे ही गलती ना करें। ओके, जब आपको ज़रूरत हो तभी कॉल करें। और इको फ्रेंडली की तरह एंबुलेंस सेवा, जी हाँ दोस्तों, एंबुलेंस सेवा 108 और 102 पर्यावरण को बचाने के दिशा में भी अपना योगदान दे रही है। प्रदेश भर में तैनात इन सभी 3756 एंबुलेंस में एंड्रॉयड मोबाइल फ़ोन दिए गए हैं, जिसके चलते एंबुलेंस से जुड़ी रिपोर्टिंग स्टाफ की स्थिति के साथ साथ अन्य दैनिक कार्यों में इसी आधुनिक फ़ोन के ज़रिए किए जा रहे हैं। ये यही वजह है कि एंबुलेंस का दैनिक कामकाज पेपरलेस हो गया है। ओके, तो दोस्तों अब आपको पता चल गया होगा 108 और 102 क्या है और आपको कब डायल करना चाहिए और कब डायल नहीं करना चाहिए और किस कंडीशन में डायल करना चाहिए, किस कंडीशन में नहीं करना चाहिए। बाय द वे मैं आपको एक बार रिपीट कर दूं, 108 आपको जब डायल करना है जब आपको इमरजेंसी हो, पेट में दर्द, सर में दर्द, आपको जो है चक्कर आना या फिर हार्ट अटैक की बीमारी या फिर कुछ और बीमारी हो जो आपको इमरजेंसी हो, उसमें आपको 108 डायल करना है। बाय द वे अगर आपकी वाइफ है या फिर घर आपके घर में कोई ऐसी महिला है जो गर्भवती हो, ओके, और जो है इस कंडीशन में आपको 102 डायल करना है। ओके, तो आई होप दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आई होगी और वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।